1982 में बनी फिल्म सत्य पे सत्ता का रिमेक बनने जा रहा है और कौन होंगे अमिता बच्चन के केरेक्टर को निभाने वाले और कौन होंगे वो एक्टर जो फिल्म में अमिता बच्चन के साथ भायों के किरेदार को निभाएंगे और किसकी कमबैक एंट्री होने वाली है इस साथ हेलो दोस्तो मेरा नाम है अर्जुन दिवान और स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल बॉलिग्रैट सूडियोज पर दोस्तो बात करें सत्य पे सत्ता की तो 1982 में रिलीज हुई अमिता बच्चन की एफ फिल्म बहुत ही शांदार रही थी और अब इस फिल्म का बॉलिव रितिक रोशन को इस फिल्म के लिए अप्रोच किया गया था तो शुरुवाती दौर में उन्होंने इस फिल्म के लिए मना कर दिया था लेकिन अभी कुछ समय पहले उन्होंने इस फिल्म को लेकर हामी भर दी है इसी के साथ ही रितिक रोशन के भाई के किरिदार के लिए वैसे ये पहली बार होगा जब रितिक रोशन और आयूश शर्मा एक साथ एक स्क्रीन पर नज़र आएंगे इसी फिल्म से जुड़े एक विशेश सूत्र ने ये खुलासा किया कि हाँ सत्य पे सत्य फिल्म में रितिक रोशन के छोटे भाई के रोल में आयू शर्मा को कास किया गया है और इस फिल्म में आयू शर्मा और रितिक रोशन के साथ अनुश्का शर्मा भी नजर आने वाली है और अनुश्का शर्मा इस फिल्म में रितिक रोशन के लव इंटरस का किरेदान निभाने वाली है और इसमें कोई भी शक नहीं है कि रितिक रोशन और अनुश्का शर्मा की जोड़ी पर धमाल मचाने वाली है क्योंकि ये पहली बार होगा जब ये दो बड़े सूपरस्टार्स एक साथ एक बड़े परदे पर नजर आएंगे अब अनुशका शर्मा के बारे में ही बात करें तो सत्ते पे सत्ता के साथ उनका शांदार कमबैक होगा क्योंकि उनकी पिछली फिल्म में परी और जीरो बॉक्स ओफिस पर कुछ ज़्यादा कमाल कर नहीं पाई थी तो इस फिल्म से अनुशका शर्मा को बहुत ज़्यादा उमीदे हैं तो दोस्तो आज क्लिए बस इतना ही आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसे ही बॉलिवूड इंट्रेसिंग वीडियो के लिए देखते रहे हमारा चैनल और डोंट फोगेट टू लाइक, शेर और सब्सक्राइब